Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए फिर से हम ये दो कलर में एक बहुत ही प्यारा सा pattern बनाना सीखेंगे और इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। देखिए बहुत ही इजी और आज सुंदर सा pattern है और बहुत ही जल्दी से बन जाता है। इसे आप चाहें तो मल्टी कलर में बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे दो कलर में बनाया है और आप इसे इस pattern को एक कलर में भी बना सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है, जैसे भी आपको पसंद आता है और जैसे भी आपको प्रोजेक्ट में डालना है। तो चलिए सबसे पहले हम इसके फंदों का हिसाब लगाएंगे। तो इसमें हमें फंदों को किसी हिसाब में नहीं रखना है। आपके sweater में, आपके प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे हैं आप वो फंदे ले सकते हैं। इसीलिए कितने भी फंदों पर ये pattern बन जाता है और बहुत ही आसान है इसको बनाना। और देखिए चार सिलाई में हमारा pattern बनकर तैयार होता है और ऐसे हमारा pattern इधर साइड में ऐसे बढ़ता रहता है। तो इसमें ऐसे आड़ी आड़ी लाइनें चलती हैं इस तरीक़े से। तो चार सिलाई में हमारा pattern बनता है। चार सिलाई एक कलर की, चार एक कलर की, इस तरीक़े से चलती रहती हैं। देखिए इसका रॉन्ग साइड है, ये राइट साइड में ऐसा दिखाई देता है और pattern हमारा राइट साइड से ही स्टार्ट होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस pattern को बनाना शुरू करते हैं। इस pattern को बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर पंद्रह फंदे लिए हैं। अब pattern को ध्यान से देखिएगा। देखिए दो फंदे बुनेंगे हम। देखिए एक फंदा बगैर बुना उतार देंगे। फिर से देखिए यहाँ पर दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतार देंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतार देंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। तो ये ऐसे ही pattern को रिपीट करते जाएंगे। अब देखिए ये फंदा बगैर बुना उतार देंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, जो फंदा हमने बगैर बुना लिया था उसे ऐसे ही उतार देंगे। फिर से दो फंदे उल्टे बुनेंगे, ये फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, ये फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, ये फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे। तो देखिए सिलाई यहीं पर कंप्लीट हो गई। राइट साइड में देखिए ध्यान से देखिएगा। अब ये जो दो फंदे हमने सीधे बुने थे, इन दो फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे और ये जो बगैर बुना फंदा उतारा था हमने, इसको हम सीधा बुन लेंगे। फिर से देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, इस फंदे को सीधा बुन लेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे और ये फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे और ये वाला फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए इस तरीक़े से हमारी ये सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टी सिलाई हम पूरी उल्टी बुनेंगे।
देखिए पूरी सिलाई को हम उल्टा बुनते हुए उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनकर कंप्लीट करेंगे। देखिए पूरी सिलाई को हम उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए आ जाते हैं राइट साइड में। अब अगर हम इस pattern को एक ही कलर में बना रहे हैं तो ऐसे ही चलाते रहेंगे जैसे मैं अभी आपको बताऊंगी। और अगर सेकंड कलर हमें इसमें लगाना है तो देखिए ध्यान से देखिएगा, सेकंड कलर लगाएंगे हम यहाँ पर, इससे एक फंदा बुनेंगे। देखिए इस तरीके से। अब ये वाला जो हमने बगैर बुना फंदा उतारा था, अब हमें इसके इधर वाले फंदे को उतारना है, यानी कि इससे पहले वाले फंदे को हम बगैर बुना उतारेंगे। तो देखिए बगैर बुना उतार देते हैं। अब दो फंदे बुनेंगे, अब ये वाला फंदा बगैर बुना उतारेंगे। देखिए दो फंदे बुन लेंगे, ये वाला फंदा बगैर बुना उतार देंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, लास्ट का एक फंदा बुन लेंगे। उल्टी सिलाई देखिए, एक फंदा बुनेंगे, एक बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुन लेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुन लेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। तो बार बार यही रिपीट करेंगे। देखिए आ जाते हैं सीधी सिलाई में। अब देखिए इसी कलर से हम बुनेंगे ये सिलाई, यानी सेकंड कलर से ही। ये फंदा देखिए जो पहला फंदा नज़र आ रहा है इसे हम उल्टा बुन लेंगे, ये बगैर बुना फंदा इसे हम सीधा बुनेंगे। दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे, ये वाला फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, ये वाला फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, ये फंदा सीधा बुनेंगे, लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो ये सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टी सिलाई पूरी देखिए उल्टी बुन लेंगे। अब देखिए फिर से हम यहाँ पर कलर चेंज कर देंगे, यानी फर्स्ट कलर से हम ये सिलाई बुनेंगे। तो अब देखिए ध्यान से देखिएगा, अब हमारा यहाँ पर ये वाला फंदा बगैर बुना उतरेगा। देखिए ध्यान से देखिए, और दो फंदे हम यहाँ पर बुन लेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीक़े से हमारा अब फिर से उल्टी सिलाई में जैसे फंदे नज़र आएंगे, देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। यही बार बार हम यही तीन फंदों का डिज़ाइन रिपीट करते जाएंगे। ये देखिए आप देखिए ये वाला फंदा हम सीधा बुन लेंगे, सॉरी येलो कलर, ये वाला फंदा देखिए अब हम सीधा बुन लेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, लास्ट के दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। तो ये सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टी सिलाई पूरी देखिए उल्टी बुनेंगे। आप देखिए यहाँ पर हम वही फर्स्ट रो में आ गए हैं। देखिए दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, दो फंदे बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना, दो फंदे बुनेंगे, लास्ट का फंदा बगैर बुना। तो देखिए बार बार हमारा pattern इसी तरीके से चलता रहेगा और जब हम बार बार यही डिज़ाइन रिपीट करेंगे, यही देखिए, यानी कि देखिए यहाँ पर चार आठ आठ सिलाई को हम बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा pattern देखिए इस तरीके से बनकर आएगा और बहुत ही प्यारा और सुंदर सा pattern है। और इसे जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप इसे एक कलर में भी बना सकते हैं इस pattern को, जैसे भी आपको पसंद आता है। बहुत ही प्यारा और सुंदर सा ये pattern है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसा लगा आपको मेरा डिज़ाइन? अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आऊँगी फिर से एक नए डिज़ाइन, एक नए pattern के साथ आप लोगों की खिदमत में। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.